नमस्कार सभी को, आज हम मानव नेत्र दृष्टि दोष जो हैं उनके बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। इस वीडियो को आरंभ करने से पूर्व मेरा आप सभी से निवेदन है कि जो हमारा जो चैनल है we for you Bharat, जो कि साइंस से रिलेटेड एजुकेशनल और इनोवेटिव जो इन्फॉर्मेशन जो होती है उनको समर्पित है, उसको ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आप तक नए नए एजुकेशनल और इनोवेटिव साइंस वीडियो जो हैं वो आप तक पहुंचते रहें और इससे ज़्यादा से ज़्यादा जो विद्यार्थी जो हैं वो लाभान्वित हो सके। तो धन्यवाद और अब हम वीडियो को आरंभ करते हैं। सबसे पहले मानव नेत्र की देखने की सीमा, यानी कि जो स्वस्थ मानव नेत्र जो होता है उसकी देखने की सीमा कितनी होती है। स्वस्थ मानव नेत्र जो है उसकी देखने की सीमा जो होती है 25 सेंटीमीटर से अनंत दूरी तक होती है और इसे मानव नेत्र की दृष्टि परास कहते हैं। मानव नेत्र की दृष्टि परास कहते हैं। कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि स्वस्थ मानव नेत्र जो है उसकी दृष्टि परास जो है वो कितनी होती है, तो स्वस्थ मानव नेत्र की दृष्टि परास जो होती है वो 25 सेंटीमीटर से अनंत दूरी तक होती है। किसी वस्तु की स्पष्ट देखने के लिए न्यूनतम दूरी जो होती है वो 25 सेंटीमीटर, यानी कि स्वस्थ मानव नेत्र से किसी वस्तु को अगर हमें स्पष्ट देखना है तो उसकी न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर होनी चाहिए, उससे कम नहीं हो। और स्पष्ट देखने की अधिकतम सीमा जो है, अधिकतम दूरी जो होती है वो अनंत होती है, मतलब अधिकतम अनंत दूरी तक स्वस्थ मानव नेत्र जो है वो स्पष्ट देख सकता है। तो ये जो 25 सेंटीमीटर जो है वो मानव नेत्र का निकटतम बिंदु है और अनंत दूरी जो है वो स्वस्थ मानव नेत्र का दूरतम बिंदु है। तो स्वस्थ मानव नेत्र जो होता है वो न्यूनतम 25 सेंटीमीटर से अनंत दूरी तक स्पष्ट देख सकता है। और इस दृष्टि परास में अगर किसी भी प्रकार की असामान्यता हो या धुंधलापन हो तो उसे मानव नेत्र दृष्टि दोष की संज्ञा देते हैं और विभिन्न नेत्र दृष्टि दोष जो हैं उसका हम आगे विस्तार से अध्ययन करते हैं। सबसे पहले निकट दृष्टि दोष। निकट दृष्टि दोष से ग्रसित व्यक्ति को निकट की वस्तु जो होती है वो साफ दिखाई देती है, परंतु दूर की वस्तुएं जो है वो साफ दिखाई नहीं देती, क्योंकि आंख के लेंस द्वारा निर्मित प्रतिबिंब जो है वो रेटिना से पूर्व बन जाता है। ये प्रकाश की किरणें हैं और दूर ये कोई दूर स्थित कोई वस्तु है, तो इस दूर स्थित वस्तु से प्रकाश की किरणें जो है वो नेत्र की तरफ आती है और ये नेत्र का अभिनेत्रक लेंस है और ये अभिनेत्रक लेंस जो है वो अपवर्तन की क्रिया के द्वारा वस्तु का प्रतिबिंब बनाता है।
लेकिन निकट दृष्टि दोष के संदर्भ में क्या होता है कि जो अभिनेत्रक लेंस जो होता है वो वस्तु का प्रतिबिंब जो है वो रेटिना से पूर्व बना देता है। ये नेत्र का रेटिना है, दृष्टिपटल है, और इस रेटिना से पूर्व ही वस्तु का जो प्रतिबिंब है वो बन जाता है। इसे निकट दृष्टि दोष कहते हैं। सामान्यतः जब वस्तु का प्रतिबिंब अभिनेत्रक लेंस के द्वारा दृष्टिपटल या रेटिना के दृक बिंदु पर बनता है तो वस्तु हमें स्पष्ट दिखाई देती है। लेकिन ये निकट दृष्टि दोष में क्या होता है, रेटिना से पूर्व बन जाता है। वस्तु का जो प्रतिबिंब है, दूर स्थित जो वस्तु होती है उसका प्रतिबिंब जो है वो रेटिना से पूर्व बन जाता है। उसकी वजह से जो दूर की वस्तुएं जो होती है वो हमें स्पष्ट दिखाई नहीं देती। निकट दृष्टि दोष के निवारण के लिए अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है। इस दृष्टि दोष के निवारण के लिए अवतल लेंस लगाया जाता है जो दूर से आने वाली किरणों को थोड़ा अपसारित कर देता है, जिस कारण प्रतिबिंब जो है वो रेटिना पर ही बनता है और वस्तु जो होती है वो साफ दिखाई देती है। तो अवतल लेंस जो होता है उसको अपसारी लेंस भी कहते हैं। अपसारी लेंस इसलिए कहते हैं क्योंकि ये प्रकाश की किरणों को फैलाने का काम करता है। तो ये वस्तु से दूर स्थित वस्तुओं से ये प्रकाश की किरणें आ रही है नेत्र की तरफ, और यहाँ पे बीच में अवतल लेंस का जो चश्मा है वो है, और ये अवतल लेंस क्या करता है, इन प्रकाश की किरणों को थोड़ा अपसारित कर देता है, थोड़ा फैला देता है। और फैलाने के बाद में जो अभिनेत्रक लेंस जो है वो प्रकाश की किरणों का पुनः अपवर्तन करता है, और इस बार जो प्रकाश का किरणों का जो प्रकाश की किरणों से जो वस्तु का जो प्रतिबिंब जो होता है इस बार रेटिना पर ही बनता है, रेटिना के दृक बिंदु पर ही बनता है, जिसकी वजह से जो दूर से दूर की जो वस्तुएं हैं वो स्पष्ट दिखाई देती है और दोष का निवारण हो जाता है। अगला दृष्टि दोष है दूर दृष्टि दोष। इस दोष से पीड़ित व्यक्ति को दूर की वस्तुएं जो होती है वो साफ दिखाई देती हैं, यानी कि दूर की वस्तुएं तो साफ दिखाई देती है, परंतु निकट की जो वस्तुएं जो हैं वो साफ दिखाई नहीं देती। यानी कि दूर की वस्तुएं तो साफ दिखती है, निकट की वस्तुएं जो होती है वो साफ नहीं दिखाई देती, क्योंकि नेत्र लेंस द्वारा बनने वाला प्रतिबिंब जो है वो रेटिना के पीछे बनता है। तो मान लीजिए ये कोई आँख के निकट कोई वस्तु है और इससे प्रकाश की किरणें जो है वो नेत्र की तरफ आ रही हैं, और सामान्यतः जो है वो वस्तु का प्रतिबिंब जो है वो आँख के रेटिना या दृष्टिपटल पर बनना चाहिए, लेकिन दूर दृष्टि दोष में क्या होता है, अभिनेत्रक लेंस जो है वो प्रकाश की किरणों का अपवर्तन करता है, अपवर्तन करके वस्तु का प्रतिबिंब बनाता है, लेकिन वस्तु का प्रतिबिंब जो है वो दूर दृष्टि दोष में रेटिना से पीछे बनता है और पीछे बनने की वजह से जो वस्तु का जो प्रतिबिंब जो है वो साफ नहीं बनता और वस्तु जो होती है वो हमें स्पष्ट दिखाई नहीं देती। तो इस प्रकार से दूरदृष्टि दोष जो है उसमें जो दूर की वस्तुएं जो है वो साफ दिखाई देती है, लेकिन निकट की वस्तुएं जो है वो साफ दिखाई नहीं देती। इस दोष के निवारण के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है, जिससे प्रतिबिंब जो है वो आंख के रेटिना पर ही बनता है और निकट की वस्तुएं जो है वो भी हमें साफ दिखाई देती हैं। तो ये निकट स्थित वस्तु है, इससे प्रकाश की किरणें आ रही हैं और दूरदृष्टि दोष निवारण के लिए उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है। ये जो है उत्तल लेंस है। उत्तल लेंस जो होता है उसको अभिसारी लेंस भी कहते हैं, क्योंकि ये प्रकाश की किरणों को सिकोड़ने का कार्य करता है। तो ये जो प्रकाश की किरणें हैं इसको उत्तल लेंस जो है वो वो सिकोड़ देता है, इकट्ठी कर देता है और फिर इस अभिनेत्रक लेंस से पुनः प्रकाश की किरणों का अपवर्तन होता है और इस बार जो वस्तु का जो प्रतिबिंब होता है वो रेटिना पर ही बनता है, दृष्टिपटल पर बनता है, दृक बिंदु पर बनता है। तो इस बार जो प्रतिबिंब बनता है वो स्पष्ट बनता है और वस्तु जो है, निकट की जो वस्तु है वो स्पष्ट साफ दिखाई देती है। तो इस प्रकार से इस दोष का निवारण हो जाता है। अब निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष जो है उसको याद रखने के लिए किसी भी प्रकार का कंफ्यूजन नहीं हो, उसके लिए एक ट्रिक है, बहुत ही आसान ट्रिक है और वो ट्रिक है एक पंक्ति, अवनी को दूर से ना दिखे। अवनी एक लड़की है और उसको दूर से साफ दिखाई नहीं देता। अब इस ट्रिक को समझते हैं। अब इस ट्रिक को समझते हैं। इसमें अव से तो हो गया अवतल लेंस और नी से हो गया निकट दृष्टि दोष और को जो है इसमें जोड़ने के लिए है, पंक्ति को जोड़ने के लिए है, दूर से ना दिखे। अव से अवतल लेंस, नी से निकट दृष्टि दोष और को दूर से ना दिखे, यानी कि नी नी से निकट दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष जो होता है उसमें दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देती और इसके निवारण के लिए अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है। तो ये ट्रिक है जिसमें अव से अवतल लेंस, नी से निकट दृष्टि दोष और दूर से ना दिखे, यानी कि अवतल लेंस, निकट दृष्टि दोष और दूर से ना दिखे, तीनों आपस में जुड़े हुए हैं। तो इस ट्रिक की सहायता से हम निकट दृष्टि दोष जो होता है उसको याद रख सकते हैं। और जब दूर दृष्टि दोष की अगर बात की जाए जब दूर दृष्टि दोष की अगर बात की जाए तो दूर दृष्टि दोष जो है वो निकट दृष्टि दोष का ऑपोजिट होगा, बिल्कुल ऑपोजिट होगा, वाइस वर्सा होगा। यानी कि उसमें दूर दृष्टि दोष जो है उसमें जो पास की जो वस्तुएँ जो हैं वो साफ नहीं दिखाई देगी और उसके निवारण के लिए उत्तल लेंस का उपयोग किया जाएगा। तो इस एकमात्र पंक्ति की सहायता से हम बिना किसी कंफ्यूजन के दोनों नेत्र दृष्टि दोष हैं उनको अच्छे से याद रख सकते हैं। अब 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 हम अगले नेत्र दृष्टि दोष पर आते हैं जिसका नाम है जरा दृष्टि दोष और इसे प्रेस बायोपिया भी कहते हैं। जरा दृष्टि दोष जो होता है उसमें निकट दृष्टि दोष जो है वो भी होता है और दूर दृष्टि दोष भी होता है, यानी कि निकट प्लस दूर, यानी कि जरा दृष्टि दोष जो होता है उसमें निकट दृष्टि दोष भी होता है और दूर दृष्टि दोष भी होता है। यानी कि निकट की वस्तुएँ भी साफ नहीं दिखाई देती और दूर की वस्तुएँ भी साफ नहीं दिखाई देती। इस प्रकार के दृष्टि दोष में न तो दूर की वस्तुएँ स्पष्ट दिखाई देती है और न ही निकट की वस्तुएँ जो है वो स्पष्ट दिखाई देती है। उम्र बढ़ने के साथ साथ अभिनेत्रक लेंस जो होता है उसका लचीलापन कम हो जाता है, जिससे लेंस की जो समायोजन की जो क्षमता होती है वो कम हो जाती है। यानी कि जरा दृष्टि दोष में न तो दूर की वस्तुएँ स्पष्ट दिखती है और न ही पास की वस्तुएँ स्पष्ट दिखाई देती हैं। और इसका कारण क्या है? उम्र बढ़ने के साथ साथ अभिनेत्रक लेंस जो है उसका लचीलापन जो है वो कम हो जाता है, जिससे लेंस की जो समंजन क्षमता है, समायोजन क्षमता जो है वो कम हो जाती है। यानी कि जरा दृष्टि दोष जो है उसमें निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। और इसके उपचार के लिए द्विफोकसी लेंस, बाईफोकल लेंस, जिसमें उत्तल और अवतल लेंस दोनों का उपयोग किया जाता है, का उपयोग किया जाता है। तो जरा दृष्टि दोष के निवारण के लिए बाईफोकल लेंस वाले चश्मे का उपयोग किया जाता है, जिसमें उत्तल लेंस और अवतल लेंस दोनों का उपयोग किया जाता है। अब अगला नेत्र दृष्टि दोष है मोतियाबिंद, जिसको कैटरेक्ट भी कहते हैं। व्यक्ति की आयु बढ़ने के साथ नेत्र लेंस, मानव नेत्र का जो लेंस होता है उसकी पारदर्शिता जो होती है वो खत्म हो जाती है, कम हो जाती है और उसका लचीलापन जो है वो भी कम हो जाता है। इस कारण ये प्रकाश का परावर्तन करने लगता है। सामान्यतः जो नेत्र जो होता है वो प्रकाश का अपवर्तन करता है और उस वस्तु का प्रतिबिंब जो है वो रेटिना पर बनाता है, लेकिन मोतियाबिंद जो है उसमें नेत्र लेंस जो होता है वो अपारदर्शी हो जाता है, जिसकी वजह से प्रकाश का परावर्तन करने लग जाता है। जो नेत्र लेंस जो है वो प्रकाश का परावर्तन करने लग जाता है, जिसकी वजह से वस्तु जो है वो हमें स्पष्ट दिखाई नहीं देती, इसे मोतियाबिंद कहते हैं।
तो मोतियाबिंद में क्या होता है, सबसे पहले तो मोतियाबिंद जो होता है वो ज़्यादा एज में होता है, जो वृद्ध जो होते हैं उनमें होता है, उम्र उम्र जो ज़्यादा हो जाती है, आयु जब ज़्यादा हो जाती है तब होता है। इसमें क्या होता है, मान लीजिए ये लेंस है, मानव नेत्र का अभिनेत्रक लेंस है, इसमें जो नेत्र लेंस जो है वो अपारदर्शी हो जाता है, मतलब उस पर अपारदर्शी जो पदार्थ जो होते हैं उसका जमाव हो जाता है। उम्र के बढ़ने के साथ साथ अपारदर्शी पदार्थों का जमाव हो जाता है और कई बार तो जमाव इतना हो जाता है, मानव नेत्र लेंस इतना धुंधला हो जाता है कि बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता। इसे कैटरेक्ट या मोतियाबिंद कहते हैं। इस दोष को दूर करने के लिए नेत्र लेंस को हटाना पड़ता है। मनुष्य का जो नेत्र का जो लेंस जो है, जो अपारदर्शी है, खराब हो गया है, उसको हटाना पड़ता है। पूर्व में शल्य चिकित्सा द्वारा मोतियाबिंद को निकाल दिया जाता था। नेत्र लेंस को निकाल देने से व्यक्ति को मोटा व गहरे रंग का चश्मा लगाना पड़ता था। मतलब पहले तो क्या करते थे, नेत्र का जो लेंस है उसको निकाल देते थे और उसकी जगह व्यक्ति को बहुत ही मोटा और गहरे रंग का चश्मा लगाना पड़ता था। लेकिन आधुनिक विधि में मोतियाबिंद युक्त नेत्र लेंस को हटाकर कृत्रिम लेंस लगा दिया जाता है, मतलब नेत्र का प्रत्यारोपण कर दिया जाता है। और जो नेत्र कृत्रिम लेंस जो होता है उसको इंट्रा ओकुलर लेंस कहते हैं। यानी कि मोतियाबिंद के निवारण के लिए शल्य क्रिया के द्वारा कृत्रिम लेंस जो होता है, जिसको इंट्राओकुलर लेंस कहते हैं, वो मानव नेत्र में लगाया जाता है। अगला नेत्र दृष्टि दोष है दृष्टि वैषम्य दोष, जिसको एस्टिग्मेटिज्म भी कहते हैं। दृष्टि वैषम्य दोष या अबिंदुकता दोष जो है वो कॉर्निया की गोलाई में अनियमितता के कारण होता है। जो मानव नेत्र का जो आगे का जो पारदर्शी भाग जो होता है, जिसको स्वच्छ मंडल या कॉर्निया कहते हैं, उसकी गोलाई में अनियमितता की वजह से ये दोष उत्पन्न होता है। इसमें व्यक्ति को समान दूरी पर रखी ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज रेखाएं जो होती हैं वो एक साथ स्पष्ट दिखाई नहीं देती। ऊर्ध्वाधर रेखाएं ये इस तरह की रेखाएं और क्षैतिज रेखाएं मतलब ये इस तरह की रेखाएं, ऊर्ध्वाधर रेखाएं खड़ी रेखाएं और क्षैतिज रेखाएं मतलब जमीन से सटी हुई रेखाएं। तो दृष्टि वैषम्य दोष जो होता है उसमें व्यक्ति को समान दूरी पर रखी ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज रेखाएं जो होती हैं वो एक साथ स्पष्ट दिखाई नहीं देती हैं। इसको दृष्टि वैषम्य दोष कहते हैं और इसका कारण होता है कॉर्निया जो होता है, स्वच्छ मंडल जो होता है, उसकी गोलाई में अनियमितता उत्पन्न हो जाना। और इसके निवारण के लिए बेलनाकार लेंस का उपयोग किया जाता है। तो बेलनाकार लेंस के उपयोग से दृष्टि वैषम्य दोष जो है उसका निवारण किया जाता है। तो इस प्रकार से हमने जो मानव नेत्र दृष्टि दोष जो हैं, विभिन्न प्रकार के नेत्र दृष्टि दोष जो हैं, उसके बारे में हमने विस्तार से अध्ययन किया। तो जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।